Hello students, welcome to Roshan ki class YouTube channel. Students, आप सभी का आज की इस पाठ्य योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस पाठ्य योजना की वीडियो में यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ सामाजिक विज्ञान की पाठ्य योजना, उप विषय है भूगोल का। आपको मैंने कल इतिहास, परसों इतिहास की पाठ्य योजना दिखाई, कल मैंने आप लोगों को नागरिक शास्त्र की पाठ्य योजना दिखाई थी और आज यहाँ पे सामाजिक विज्ञान की पाठ्य योजना है, उसमें भूगोल है उप विषय। तो तीनों विषयों की आपको पाठ्य योजना दिखा दी गई है सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत। अगर आप लोगों को इसी तरीके से पाठ्य योजना की वीडियो देखनी है डेली बेसिस पे सभी विषयों की, सभी क्लासेस की, या फिर आप लोगों को सूक्ष्म पाठ्य योजना की वीडियो देखनी है सभी कौशलों के ऊपर, सभी विषयों की, या फिर आप लोगों को बीएड की क्लासेस लेनी है बिल्कुल फ्री में सभी सेमेस्टर की, या फिर BTC की क्लासेस लेनी है, deled की क्लासेस लेनी है बिल्कुल फ्री में सभी सेमेस्टर की, तो शाम के सात बजे लाइव क्लासेस चल रही हैं बीएड BTC की, वहाँ पे जुड़ के आप देख सकते हैं। एक दिन बीएड की क्लास चलती है शाम को सात बजे, एक दिन BTC की क्लास चलती है शाम के सात बजे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप लोगों को बिल्कुल फ्री में चाहिए तो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा के रखिएगा। तो देर नहीं करते, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले जिस पेज से आप पाठ्य योजना बनाना स्टार्ट करते हैं उसके बीचों बीच इस तरीके से पाठ्य योजना संख्या लिखना होता है। नेक्स्ट आपको विद्यालय का नाम लिखना है, जिस विद्यालय में आप पाठ्य योजना पढ़ाने के लिए जाएंगे। फिर उसके बाद छात्राध्यापक या फिर छात्राध्यापिका का नाम लिखना है। लड़के हैं तो छात्राध्यापक का नाम हो जाएगा, लड़के हैं तो छात्राध्यापिका का नाम हो जाएगा। नेक्स्ट इस तरीके से बॉक्स बनाना है जिसमें पहला कॉलम बनेगा दिनांक का, यहाँ पे डेट लिखिएगा। विषय भूगोल का है, कक्षा आठवीं है, वर्ग अ है, कालांश तीसरा है, अवधि चालीस मिनट का है। आप कालांश अपने अनुसार भरिएगा, जिस पीरियड में जाएंगे उसका नंबर करना है। समयावधि अपने अनुसार भरिएगा कि पैंतीस मिनट की क्लास देते हैं आपके कॉलेज वाले, या तीस मिनट की क्लास देते हैं, या फिर चालीस मिनट की क्लास देते हैं। उसके बाद हमारा आज का जो प्रकरण है वो है पर्वत, ठीक है। अब इसका देखिए आपका हेडिंग आता है पहला, सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य हेडिंग के अंतर्गत लिखा गया पूर्ववत। पूर्ववत का मतलब है, अगर आप लोगों को पहले तो ये जान लीजिए सामान्य उद्देश्य देखना है तो आप लोग ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, सामान्य उद्देश्य उस वीडियो में होगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ढेर सारी वीडियोज़ के लिंक दे दूंगा, वहाँ पे आप जाके सामान्य उद्देश्य देख सकते हैं भूगोल विषय का, सामाजिक विज्ञान का। यहाँ पे पूर्ववत क्यों लिखा गया है, अगर आप पहली पाठ्य योजना बना रहे हैं सामाजिक विज्ञान की तो आप लोगों को लिखना होगा सारे सामान्य उद्देश्य कम से कम दो से तीन पॉइंट, मैक्सिमम पाँच से छः पॉइंट। इसमें क्या लिखना होगा वो भी मैं बता दूं। आपका जो विषय होता है उस विषय को पढ़ाने के बाद बच्चों को आप क्या सिखाना चाहते हैं, उनके अंदर किस प्रकार के नॉलेज का डेवलपमेंट करना चाहते हैं, विकास करना चाहते हैं, उसके बारे में सामान्य उद्देश्य में कम से कम चार से पाँच पॉइंट, मैक्सिमम आठ से दस पॉइंट लिखना होता है। पहला लेसन प्लान अगर आप बना रहे हैं उस सब्जेक्ट का, तब दूसरा लेकिन बना रहे हैं तो आप पूर्ववत लिख सकते हैं, यानी पहले लेसन प्लान में जो सारी चीज़ें लिखी गई हैं वो यहाँ पे इंक्लूड हो जाएंगी। अब दूसरी हेडिंग है विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य का मतलब होता है आपका जो टॉपिक है, जो आपका चैप्टर है, उस चैप्टर को पढ़ाने के बाद आप बच्चों को क्या सिखाना चाहते हैं। जैसे आज का चैप्टर हमारा है पर्वत, तो पर्वत चैप्टर पढ़ाने के बाद बच्चों को क्या सिखाना चाहते हैं उसके बारे में कम से कम दो से तीन पॉइंट, मैक्सिमम पाँच से छः पॉइंट लिखना होता है। तो यहाँ पे देखिए पहला पॉइंट लिखा गया ज्ञानात्मक उद्देश्य, छात्र पर्वत के बारे में ज्ञान प्राप्त कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र पर्वत के प्रकार के बारे में प्रत्यास्मरण कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है यहाँ पे, दूसरा हेडिंग है बोधात्मक उद्देश्य, छात्र पर्वत की जानकारी प्राप्त कर व्याख्या कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र पर्वत का वर्गीकरण कर सकेंगे। तीसरा हेडिंग है अनुप्रयोगात्मक, छात्र पर्वत के कारकों को चिन्हित कर उन अपनी अभ्यास पुस्तिका पर चित्रांकित कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र पर्वत के प्रभावों को अपनी अभ्यास पुस्तिका पर चिन्हित कर सकेंगे।
अगली हेडिंग है आपकी सहायक सामग्री। सहायक सामग्री का मतलब होता है किन किन सामग्रियों की आप सहायता शिक्षण कार्य के दौरान लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया चौक, चौक कैसे लिखा जाता है, चंद्रबिंदु होता है, चार्ट, पॉइंटर, डस्टर आदि। पूर्व ज्ञान है अगली हेडिंग। पूर्व ज्ञान में लिखा गया है छात्र पर्वत के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। अब आपका लेसन प्लान का सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग आता है जिसको कहते हैं प्रस्तावना प्रश्न, या फिर पाठ प्रस्तावना के प्रश्न, या फिर सिर्फ प्रस्तावना लिख सकते हैं। जो आपके कॉलेज वाले लिखने के लिए कहें वो लिख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहले बच्चों से आप प्रश्न पूछेंगे, उसका आंसर मिलेगा, उसे दूसरा प्रश्न बनेगा, फिर उससे प्रश्न का आंसर मिलेगा। इस तरीके से कम से कम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवा सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः प्रश्न पूछा जा सकता है अपना प्रकरण निकलवाने के लिए। तो यहाँ पे पहला प्रश्न बच्चों से पूछ रहे हैं, पृथ्वी के धरातल पर मुख्य मुख्यतः कौन कौन सी भू आकृतियाँ पाई जाती हैं? बच्चे बोलेंगे पर्वत, पठार, मैदान, भू आकृतियाँ आदि। दूसरा प्रश्न है, अवसादों का समतल जमाव मुख्यतः कहाँ पाया जाता है? बच्चे बोलेंगे अवसादों का समतल जमाव मैदानों में पाया जाता है। तीसरा प्रश्न है, भूतल के ऊंचे उठे भाग को क्या कहते हैं? बच्चे बोलेंगे भूतल के ऊंचे हुए भाग को पर्वत कहते हैं। फिर चौथा प्रश्न आएगा, पर्वत के मुख्य प्रकार कौन कौन से हैं? बच्चे नहीं बता पाएंगे, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। जैसे समस्यात्मक प्रश्न होगा आपको अपना उद्देश्य कथन बोलना होता है, यानी कि अपना टॉपिक बच्चों को आप बताना है। उद्देश्य कथन में टॉपिक बताएंगे बच्चों को आप, छात्रों आज हम पर्वत के पर्वतों के विभिन्न प्रकारों के बारे में विस्तारपूर्वक अध्ययन करेंगे, या फिर ऐसे लिख सकते हैं छात्रों आज हम पर्वत और उनके प्रकारों के बारे में विस्तारपूर्वक अध्ययन करेंगे। अब उनको पता चल गया कि उनको ये चैप्टर पढ़ाना स्टार्ट कर रहे हैं आप। अब आदर्श पाठ प्रस्तुतिकरण हेडिंग डालिए, चार कॉलम बनाइए, क्रमांक, छात्राध्यापक या फिर छात्राध्यापिका क्रिया, छात्र क्रिया, स्वयं कार्य। पहला यहाँ पे विकासात्मक प्रश्न है, पृथ्वी के धरातल पर परिवर्तन करने वाली शक्तियाँ कौन कौन सी हैं? बच्चे बोलेंगे आंतरिक एवं बाह्य। दूसरा प्रश्न है, पृथ्वी की आंतरिक शक्तियाँ धरातल के स्वरूप में परिवर्तन करके किनका निर्माण करती हैं? नहीं बता पाएंगे बच्चे, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। अब पर्वत के बारे में स्पष्टीकरण देंगे। पर्वत वह भूभाग है जो चारों तरफ की भूमि से, छात्रों वाले कॉलम में देख लीजिए क्या लिखा है उसको देख लीजिए, फिर नीचे पढ़ाता हूँ। छात्र कथन को ध्यानपूर्वक सुनते हैं। भूमि से बहुत ऊंचा ऊंचा होता है, इसमें एक दूसरे से अलग ऊंचे नीचे यहाँ पे भाग व शिखर वाले क्षेत्र होते हैं। पर्वत अपनी ऊंचाई के कारण अपनी पास पड़ोस की अपेक्षा अत्यंत स्पष्ट देख दिखते हैं, किंतु उनके शीर्ष तल का विस्तार अधिक नहीं होता, यानी शीर्ष पे नुकीला होता है। पहाड़ों तथा पहाड़ियों के क्रम क्रम को पर्वत श्रेणियाँ कहते हैं। किसी पहाड़ अथवा पहाड़ी की चोटी जो आसपास के प्रदेश से अधिक ऊंची होती है उसको शिखर कहते हैं। छात्र वाले कॉलम में सेम चीज लिखा गया, छात्र कथन को ध्यानपूर्वक सुनते हैं। बहुत प्रश्न है, पर्वत किसे कहते हैं? बच्चे बोलेंगे पर्वत वह भूभाग है जो चारों तरफ से की भू भूमि से बहुत ऊंचा हो। दूसरा प्रश्न है, पर्वत श्रेणियाँ क्या हैं? बच्चे बोलेंगे पहाड़ों तथा पहाड़ पहाड़ियों के क्रम को पर्वत श्रेणियाँ कहते हैं। तीसरा प्रश्न, शिखर किसे कहते हैं? बच्चे बोलेंगे किसी पहाड़ अथवा पहाड़ी की चोटी की आसपास के प्रदेशों से अधिक ऊंची हो होती है उसे शिखर कहते हैं। चौथा प्रश्न है, वलय किसे कहते हैं? कि बनने की क्रिया को क्या कहते हैं? बच्चे बोलेंगे वलय, वलय बनने की क्रिया को वलन कहते हैं। पांचवा प्रश्न है, मोड़दार या वलित पर्वतों का निर्माण कैसे होता है? बच्चे नहीं बता पाएंगे, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। अब दूसरा शिक्षण बिंदु यही है, मोड़दार या वलित पर्वतों का निर्माण। इसके बारे में स्पष्टीकरण देंगे। पृथ्वी की आंतरिक शक्तियों के सामने आमने सामने टकराने से चट्टानों में मोड़ या वलन वलन पड़े आने से जाते हैं जो मोड़दार या वलित पर्वत का निर्माण करते हैं।
वलित पर्वत विश्व की सबसे ऊंचे तथा सर्वाधिक विस्तृत पर्वत हैं। इनका विस्तार प्रायः हर महाद्वीप में पाया जाता है। छात्रों वाले कॉलम में लिखा गया छात्र कथन को ध्यानपूर्वक सुनेंगे। श्यामपट्ट पे ये सारी चीज़ें जो आपने स्पष्टीकरण दी हैं यहाँ से उठा के यहाँ पे लिख सकते हो, उसमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट। महाद्वीप में पाया जाता है। Himalaya, Alps, Rocky, Andes, Atlas आदि वलित पर्वतों के प्रमुख उदाहरण हैं। बहुत प्रश्न है फिर से, चट्टानों में मोड़ या वलन कैसे पड़ जाता है? बच्चों लोग पृथ्वी की आंतरिक शक्तियों के आमने सामने टकराने से चट्टानों में मोड़ या अथवा वलन पड़ जाता है। दूसरा है प्रश्न, विश्व के सबसे ऊंचे पर्वत कौन से हैं? बच्चों बोलेंगे वलित पर्वत वाले हैं शिखर। तीसरा प्रश्न है, वलित पर्वत के कोई दो उदाहरण दीजिए। बच्चों बोलेंगे हिमालय और अल्प्स। चौथा प्रश्न है, वलित पर्वतों की और क्या को और क्या कहते हैं? बच्चों बोलेंगे मोड़दार पर्वत। अब लास्ट हेडिंग आता है, यहाँ पे देखेंगे निरीक्षण कार्य। निरीक्षण कार्य में यहाँ पे देखिए छात्राध्यापक या फिर छात्राध्यापिका द्वारा कक्षा में घूम घूम कर निरीक्षण कार्य किया जाएगा। छात्रों के व्यक्तिगत समस्या का समाधान उसी स्थान पर तथा सामूहिक समस्या का समाधान श्यामपट्ट पर किया जाएगा। व्यक्तिगत समस्या का समाधान उसी के स्थान पर इसलिए क्योंकि एक बच्चे को अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए पूरे क्लास को डिस्टर्ब करने की जरूरत नहीं है, उसी के पास जाकर उसकी समस्या को दूर कर दीजिए। लेकिन कोई अगर ऐसी समस्या है जो काफ़ी बच्चों को आ रही है, सामूहिक समस्या है, तो वो आप श्यामपट्ट पे दूर करिए, जिससे क्या होगा, कम समय में आप श्यामपट्ट पे सभी की समस्याओं को हल कर पाएंगे। अगला हेडिंग है यहाँ पे पुनरावृत्ति या मूल्यांकन के प्रश्न। पहला प्रश्न है, पर्वत किसे कहते हैं? दूसरा प्रश्न है, पर्वत के शीर्ष का तल कैसा होता है? तीसरा प्रश्न है, चट्टानों में आंतरिक शक्तियों के कारण क्या होता है? चौथा प्रश्न है, वलित पर्वतों का पर्वत कहाँ पाए जाते हैं? और पांचवा प्रश्न है, वलित पर्वत के उदाहरण लिखिए। लास्ट हेडिंग है गृह कार्य यानी कि होमवर्क। बच्चों को घर से कर लाने के लिए होमवर्क जरूर देना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए होमवर्क में एक प्रश्न दिया गया है, कराए गए सभी प्रश्नों के उत्तर याद करके आना है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे लिखा गया आलोचना सुझाव। पर्यवेक्षक जो होगा आपका, जो टीचर होगा, एग्जामिनर होगा, वो यहाँ पे अपना सुझाव देगा, कुछ कमियाँ होंगी तो उसकी आलोचना भी करेगा, ठीक है, और यहाँ पे अपना सिग्नेचर कर देगा, ठीक है, सिग्नेचर कर देगा यहाँ पे अपना। तो ये हो गया पूरा का पूरा लेसन प्लान। आशा करता हूँ आप लोगों को आज का लेसन प्लान पसंद आया होगा। अगर आज का लेसन प्लान पसंद आया हो, आप लोगों को हेल्प मिली हो इस वीडियो से, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अगर आप लोगों को इसी तरीके की पाठ्य योजना की वीडियो डेली बेसिस पे देखनी है, सूक्ष्म पाठ्य योजना की वीडियो देखनी है डेली बेसिस पे, या फिर आप लोगों को बीएड BTC की क्लासेस लेनी है, तो शाम के सात बजे Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल पे लाइव क्लासेस चल रही हैं बीएड की और BTC की दोनों क्लासेस, ठीक है। और अगर इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो मैं बता चुका हूँ, आप लोगों को Roshan Ki Class टेलीग्राम चैनल से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।